हिंदू धर्म में सभी देवताओं का अपना स्थान और महत्व है। सबसे शीर्ष देवताओं में ब्रह्मा, विष्णु और महेश का नाम आता है। ब्रम्हा जी को सृष्टि के रचयिता माना गया है। भगवान शिव, विष्णु समेत सभी देवताओं की उपासना होती है, परंतु ब्रम्हा जी की पूजा नहीं की जाती है। अब ऐसे में मन में सवाल उठता है कि आखिर ब्रम्हा जी की पूजा क्यों नहीं की जाती है। ब्रम्हा जी की पूजा नहीं करने के पीछे एक पौराणिक कथा प्रचलित है। आइए जानते हैं इसके पीछे का कारण। पुराणों के अनुसार एक बार सृष्टि के कल्याण के लिए ब्रम्हा जी ने यज्ञ करने की योजना बनाई। यज्ञ के लिए जगह की तलाश के लिए ब्रम्हा जी ने अपने एक कमल को पृथ्वी पर भेज दिया। कमल जिस जगह पर गिरा वहां ब्रम्हा जी का मंदिर स्थापित हुआ और ये जगह राजस्थान के पुष्कर में स्थित है। यहाँ कमल गिरने से ही तालाब का निर्माण हुआ था, उसी जगह को यज्ञ के लिए भी चुना गया। इसके बाद ब्रम्हा जी यज्ञ करने उचित स्थान पर पहुंचे। यज्ञ शुभ मुहूर्त पर शुरू होना था, लेकिन उनकी पत्नी सावित्री समय पर नहीं पहुंची। सभी देवता आ गए, पर सावित्री का पता नहीं था। तब ब्रम्हा जी ने नंदिनी गाय के मुख से गायत्री को प्रकट किया और उनसे विवाह कर यज्ञ को पूरा किया। कुछ देर बाद सावित्री यज्ञ स्थल पर पहुंची और देखा कि ब्रम्हा जी के पास एक स्त्री बैठी है। इससे वे क्रोधित हो उठीं और ब्रम्हा जी को श्राप दे दिया कि इस पृथ्वी लोक पर तुम्हारी कहीं भी पूजा नहीं होगी। उसी समय सभी देवताओं ने माता सावित्री से श्राप वापस लेने का अनुरोध किया। क्रोध शांत होने पर सावित्री ने कहा कि पुष्कर को छोड़कर और किसी स्थान पर ब्रम्हा जी की पूजा नहीं की जाएगी और ना ही मंदिर स्थापित होगा। जो भी मंदिर स्थापित करेगा उसका विनाश हो जाएगा। इस श्राप के कारण ही ब्रम्हा जी की पूजा नहीं की जाती है। जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।